आप कहते हैं ना प्रत्यक्ष की प्रमाण, आप हेडलाइन देखिए आज प्रधानमंत्री ने जो कहा है, और जो मेरी क्लास है वो जाकर उसको उठाइए और देखिए, और आपको पता चलेगा कि डिस्कशन का लेवल ojaank ias में कितना ऊंचा होता है, कितना आगे का होता है।
OJAANK SIR पहले पढ़ाते हैं, बाद में छपता है अखबारों में। देखिए ये वीडियो।
1947 में धर्म के आधार पर एक देश विभाजित हुआ जिसका नाम था पाकिस्तान। वो भारत से अलग हो गया कि धर्म के नाम पर हम अलग हो जाते हैं। चलिए भाई, आप अलग हो गए, समय के साथ आगे भी बढ़ते रहे। लेकिन जब इस पाकिस्तान, बड़े ध्यान से समझना, किसी समाज की तुम्हें बहुत सी चीजें पता चलेंगी। जब ये पाकिस्तान और इधर भारत, ये दोनों अपनी अपनी यात्रा पर निकल पड़े। पाकिस्तान जिसका पूरा वजूद ही भारत के खिलाफ था, किसी तरीके से भारत को छिन्न भिन्न करना, युद्ध लड़े उसने, सभी युद्धों में उसको मुंह की खानी पड़ी। जब डायरेक्टली 1971 की वॉर में बुरी तरीके से हार गया तो फिर उसने प्रॉक्सी वॉर शुरू कर दिया कि आतंकवाद का सहारा लिया, अतिवाद का सहारा लिया, भारत के खिलाफ ड्रग्स, जाली नोट, इन सब का उसने सहारा लेना शुरू किया। अब हम जरा दोनों की बात करते हैं, ठीक है। भारत और पाकिस्तान, भारत बना नहीं था, वो अलग हुआ था हमसे पाकिस्तान। तो कोई कहता भारत पाकिस्तान एक ही दिन बने थे, तुम्हारी ऐसी की तैसी। अभी मैं तुम्हें ये चीज बताने जा रहा हूं कि भारत तो अविरल रहा है, वो सनातन है, वो प्राचीन है, वो एक अक्षुण्ण सभ्यता है। अब जरा पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं। पाकिस्तान में कभी भी कोई भी लोकतांत्रिक सरकार पांच साल तक टिकी ही नहीं। हमेशा सेना ने, आईएसआई ने और तमाम लोगों ने जो है, तानाशाहों ने इस पर अपना कब्जा करके रखा। बड़े ध्यान से सुनिए। अब हुआ क्या कि धीरे धीरे समय बीतता गया और इतिहास के कालखंड में जो 45-75 साल हुए, ठीक है, एक कालखंड बीता, पाकिस्तान के सामने एक बड़ी चुनौती आ गई। अब इस बात को समझना और जानना, पाकिस्तान के सामने चुनौती आ गई कि उसने, चूंकि ये एक इस्लाम के नाम पर बना हुआ राष्ट्र था, इसने प्योरली रिलीजन के नाम पर अपने आप को बनाया, लेकिन इस्लाम का उदय होता है अरब में। जो अरब के लोग होते हैं वो अपने आप को प्योर इस्लाम के लोग मानते हैं, क्योंकि वो अरबी भाषा में कुरान को पढ़ सकते हैं और अरबी भाषा जानकारी की वजह से वो अपने आप को सुपीरियर मानते हैं। अभी हाल ही में जब स्मृति ईरानी गई तो बहुत सी चीजें निकलकर बाहर आई। उन्होंने भारत के, बांग्लादेश के मुसलमानों को, बंगाली मुसलमानों को दोयम दर्जे का ट्वीट में कहा और कई ट्वीट्स वायरल भी हुए। उन्होंने कहा कि टॉयलेट साफ करने वाले हैं, तो उन्होंने ऐसा जो बात की। अब पाकिस्तान ने पहला काम किया उम्मा के आधार पर बात करने की। उम्मा यानी मुस्लिम ब्रदरहुड, ठीक है। अभी आपने देखा जब राम मंदिर बना तो तमाम जो आ, मुस्लिम देश है उनका एक संगठन है, ठीक है, उन्होंने आ, इस बात को लेकर चिंता जाहिर की। इसमें तुर्की उनको जो है खलीफा बनता है, वो जो है आगे जाता है, तुर्की है। तो उम्मा का मतलब होता है मुस्लिम ब्रदरहुड, दुनिया भर के सारे जितने भी जो इस्लाम को मानने वाले लोग हैं वो एक साथ हैं, एक मित्र हैं, राइट। अब चलिए हम जरा बात करते हैं आगे।
तो अब जो बात हो रही है कि किसी भी देश को बढ़ने के लिए, जब उम्मा की बात आई तो ये भी उसके लिए फेक हो गया। सऊदी अरब अपना देश देख रहा है, क्योंकि राष्ट्र सबसे पहले होता है। किसी भी राष्ट्र की प्रगति उसकी, अब आप सऊदी अरब को देखिए, सऊदी अरब महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस भी दे रहा है, सऊदी अरब में तमाम लिबरल चीजें हो रही है, दुनिया भर का इन्वेस्टमेंट आ रहा है, ठीक है। आप दुबई जाके देखिए, एक से एक शानदार मॉल है जो इंडिया में नहीं हो सकते, वो वहां पर है, सब कुछ वहां पर छूट है। तो उसने कहा कि मेरे लिए प्रगतिशीलता, अब यूएई भारत के साथ संबंध स्थापित कर रहा है रादर देन पाकिस्तान के, कौन जाएगा फेल्ड नेशन के पास, जिसके पास बिजनेस है वहां आएगा ना वो। तो मैंने जब इसके मूल तत्वों की तरफ खोजना शुरू किया, मूल तत्वों की तरफ जानना शुरू किया, तो मैंने एक चीज नोटिस की कि पाकिस्तान को दिक्कत क्या हुई और भारत के पास सरप्लस क्या है। होता क्या है कि जब हम अपनी यात्रा पर निकलते हैं, लंबी यात्रा पर निकलते हैं, तो हमें समय समय पर अपने अतीत में झांकना पड़ता है। अतीत हमें ताकत देता है, हमारा जो इतिहास होता है वो हमें ताकत देता है, वो हमारा इतिहास हमें गौरव देता है, हमारा इतिहास हमें आगे बढ़ने की साहस हमें यह देता है कि हम ये थे, हमने अतीत में भी इतनी चुनौतियों का सामना किया और हम वापस जाएंगे। तो किसी भी राष्ट्र के टिके रहने के लिए, जैसे पेड़ के लिए उसकी जड़ जरूरी है, वैसे राष्ट्र के टिके रहने के लिए उसका अतीत बहुत जरूरी होता है, उसकी हिस्ट्री बहुत जरूरी होती है। इसीलिए दुनिया भर के चाहे जितने भी देश हों, वो कभी भी अपना अतीत नहीं विस्मृत होने देते हैं। वो हमेशा अपना हिस्ट्री संभाल के, संजो के रखते हैं और अपनी जनरेशन से कहते हैं नेवर फॉरगेट योर हिस्ट्री, कुछ भी मत भूलिए आप। तो दिक्कत यह हुई पाकिस्तान के साथ कि जब भारत को अपना अतीत देखना था तो वही मौजूद था, भारत ने अपना अतीत देखा, समझा और वो आगे बढ़ा। हमारे संविधान की बात हो, हम अहिंसा के सिद्धांतों की बात हो, हम जो है सर्वधैव वसुधैव कुटुंबकम की बात हो, सर्वधर्म समभाव की बात हो, तो हमने अपने अपने इतिहास से वो सारी चीजें उठा ली। मैंने आपको तमिलनाडु की क्लास में पढ़ाया भी था कि किस तरीके से, या एंशिएंट हिस्ट्री की क्लास में पढ़ाया कि किस तरीके से जो है हमारे यहां सर्वधर्म समभाव रहा है। जो पुष्यमित्र शुंग था वो ब्राह्मणवाद को मानने के बावजूद भी वो किसको पैट्रोनेज कर रहा है? ऐसा हमारे इतिहासकार कहते हैं कि दुश्मन था, ऐसा नहीं था, सभी ने पैट्रोनेज किया। ऐसा दुनिया में कहीं एग्जाम्पल आप नहीं देख सकते कि राजा किसी और धर्म को मान रहा हो और पैट्रोनेज वो किसी और धर्म को कर रहा हो। तो ये भारत में ही संभव था, तो वो हमारा मूलभूत है। अब जब पाकिस्तान को देखने की बारी है तो देखिए किसको, उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले इसका कौन सा इतिहास है? जो इतिहास है वो भारत का है। भारत को वो स्वीकार कर नहीं सकता क्योंकि उससे दुश्मनी के आधार पर वो अलग हुआ है। अब पाकिस्तान के सामने दिक्कत यह है कि जब वो अपने इतिहास और संस्कृति को खोजता है तो पचहत्तर साल पहले वो ब्लैंक है।
1947 से पहले वो कौन है? भारत है। और भारत से वो घृणा के नाम पर अलग हुआ है, दुश्मनी के नाम पर अलग हुआ है। तो जो दुश्मन है उसका इतिहास मैं स्वीकार करूँगा नहीं, और इतिहास स्वीकार करूँगा नहीं तो फिर वर्तमान थपेड़ों की तरह हमें क्या करेगा? जैसे कटी पतंग होती है वो कहीं लेके चला जाता है। जो पाकिस्तान की समस्या है, सबसे बड़ी समस्या यही है। तो उसने उम्मा का सहारा लिया, उम्मा में भी वो फेल हो गया। क्योंकि आप जब किसी भौगोलिक क्षेत्र, किसी राष्ट्र में रहते हैं तो राष्ट्र सर्वोपरि हो जाता है। सऊदी अरब का प्रिंस ठीक है, वो भी इस्लाम मानता है, लेकिन जब राष्ट्र की बात आएगी तो वो अपने हितों की तरफ बात करेगा। उसने नवाज शरीफ को बुला के जो है वो नहीं दिया सम्मान, narendra modi को बुला कर दिया। क्यों दिया हमारे प्रधानमंत्री को? क्योंकि उसके साथ उसको बिजनेस टाइज करने, उसको पता है कि ये देश प्रगतिशील है, ये हमारे लिए जरूरी, मेरा तेल खत्म हो रहा है 15-20 साल के अंदर, मुझे एक नई इकोनॉमी को जन्म देना है। इसीलिए सऊदी प्रिंस धड़ाधड़ चीजों को खोलते चले जा रहे हैं। उनको नहीं समझ में आ रहा है कि भैया इस्लाम के नियम क्या, शरिया, बोले हमारा काम है, हमें करने दो। अभी खबर तो ये आई कि वहाँ जो है, अ, शराब भी जो है अनुमति की जा रही है, जबकि इस्लाम में शराब क्या है, गुनाह है। पाकिस्तान छाती पीट रहा है कि हाँ हाय हाय ये सारे नियम जो है खोलते हैं। बोले नियम हम किनारे, पहले बिजनेस, अपने लोगों को दो वक्त का खाना देंगे तभी तो काम होगा। तो फिर क्या हुआ, अब उसका उम्मा का कॉन्सेप्ट भी खड़बड़ होता चला जा रहा है। जितने भी देश हैं वो भारत को तेल बेचना चाहते हैं, क्योंकि भारत तेल खरीदने की औकात रखता है। भारत का जो है वो बिजनेस आगे बढ़ रहा है, पूरी दुनिया की इकॉनमी डाउन है, भारत की इकॉनमी अप है। भारत ने इतने कम समय में सबसे ज्यादा लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाल दिया। गरीबी रेखा से बाहर निकलने का मतलब परचेसिंग पावर पैरिटी बढ़ गई, परचेसिंग पावर पैरिटी बढ़ गई, दुनिया भर का सामान वो खरीद सकते हैं। तो भारत एक बहुत बड़ा बाजार है, भारत एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आज सऊदी अरब, दुबई में जो सबसे ज्यादा कामगार जा रहे हैं वो कहाँ से जा रहे हैं? भारत से जा रहे हैं। भारत ने जिस तरह से पिछले 7-8 सालों में कंस्ट्रक्शन में इतनी ऊंचाई मारी है, जिस तरह से सड़कें बना रहा है, लोग आश्चर्य कर रहे हैं कहाँ से बना रहा है, कैसे बना रहा है। तो सबसे ज्यादा कंस्ट्रक्शन की जरूरत किसको पड़ी? दुबई को पड़ी हुई है। उसे इंजीनियर से लेकर स्किल, सेमी स्किल, हर तरह के लोग चाहिए, और भारतीयों से अच्छा कोई नहीं हो सकता। इजराइल कह रहा है कि हमें अपने लेबर दे दो, ह्यूमन रिसोर्स दे दो। इजराइल कह रहा है ना, आज भर्ती हो रही है भारतीयों की इजराइल जाने के लिए, पूरी दुनिया मांग रही है। अमेरिका लाख चिल्ला ले एच वन वन वीजा पे, भारतीयों को रोक के दिखा दे। ब्रिटेन लाख चाले, भारतीयों को रोक नहीं सकता। उनकी मेडिकल इंडस्ट्री, उनकी सिलिकॉन वैली, उनका जो है IT sector, सब कुछ तबाह हो जाएगा। तो वो भारत की तरफ आ रहा। अब उम्मा का कॉन्सेप्ट काम नहीं कर रहा, मुस्लिम ब्रदरहुड का कॉन्सेप्ट काम नहीं कर रहा है। सभी ने कह दिया ये तो फेल्ड नेशन है, ये तो खाली आतंकवाद इधर उधर फैलाता है। अब क्या हुआ? अब क्या हुआ? अब मुझे आगे बढ़ने के लिए अपना इतिहास ढूंढना पड़ेगा। अब पाकिस्तान अपना इतिहास ढूंढ रहा है, कहाँ ढूंढे? उसका और भारत का इतिहास साझा है, साझा है।
और जब साझा इतिहास की बात आ रही है तो जिससे उसने इतनी घृणा की है, जिसका उसका पूरे सारी एजेंसी उसकी घृणा के खिलाफ, उस घृणा के साथ खड़ी है, अब उसको स्वीकार करे कैसे? तो जब किसी राष्ट्र का इतिहास नहीं होता है तो वो परेशान हो जाता है। इतिहास तुम्हें संबल देता है, इतिहास से संस्कृति ड्राइव होती है और वो तुम्हें ताकत देती है। समझ में आया? ये गए, इन्होंने बाबर का लीनिएज निकाला, मंगोल, अफगानी, अफगानिस्तानी, उनका भैया हम ओरिजिनल पठान हैं, तुम निकलो यहाँ से। हो गई लड़ाई, हो गई लड़ाई। तो फिर इन्होंने अफगानियों को निकाल दिया। अगर धर्म के आधार पर ही चीजें होनी थी तो पहली बात पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बनता ही नहीं। एक पश्चिमी पाकिस्तान था, एक पूर्वी पाकिस्तान था। तो इसीलिए बहुत जरूरी है कि रिलीजन को कभी भी इतनी ऊपर राष्ट्र के ऊपर नहीं ले जा सकते। ये राष्ट्र है जो सब कुछ करता है। भाई दोनों भारत से अलग हुए, पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान धर्म के आधार पर हुए, तो फिर इन्होंने उर्दू के नाम पर जीनोसाइड क्यों शुरू किया बंगालियों का, और फिर वो बांग्लादेश क्यों बना? और अगर केवल इस्लाम के साथ बातचीत थी तो अफगानिस्तान इनके साथ, तालिबान के साथ गले लग जाना चाहिए था। तालिबानी पटक पटक के बॉर्डर पे मार रहे हैं। फिर पता चला मामला सिया सुन्नी का पहुँच गया, ईरान के साथ भी लड़ाई हो गई। हो गई कि नहीं हो गई? इधर बलोचों पे साथ हो गई, उधर जो है पख्तूनों के साथ हो गई, पठानों के साथ हो गई। कहाँ नहीं लड़ रहे हैं ये, कहाँ नहीं लड़ रहे हैं? जीनोसाइड किया था। जीनोसाइड मतलब मास मर्डर, लोगों को मारा था, तब भारत को बचाने के लिए उतरना पड़ा था, अपने लोगों को मार दिया था। आप कभी 1971 के पहले की स्थिति पढ़ी है बांग्लादेश में क्या थी? तो जनाब ये वो राष्ट्र है जो अपना इतिहास खोज रहा है और वो जानता है कि उसका और भारत का इतिहास कभी अलग नहीं हो सकता। लेकिन वो नफरत की इतनी गहराई, इतनी गहरी खाई खोज चुका है कि वो उसको अपना इतिहास स्वीकार कर ही नहीं सकता। और जैसे जैसे भारत की चेतना वापस लौटेगी, जो लौट रही है, भले चाहे किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, लेकिन जो भारत की चेतना है, जो भारत का एक पारंपरिक सद्भाव है, जो हम ग्लोबलाइजेशन से पहले वसुधैव कुटुंबकम हमने दुनिया को बताया, सर्वधर्म समभाव, हम नहीं कह रहे हम कभी धर्म के आधार पर भेदभाव करते ही नहीं है, पर हमें हमारी चीज करने दो। कितने समय पहले ये बात लिखी गई थी, सर्वधर्म समभाव। जिस देश में यह कहा गया हो तमसो मा ज्योतिर्गमया, यानी जिस देश का मूल तत्व है कि मुझे अंधकार से प्रकाश की तरफ लेकर जाओ, जिसकी वंदना में ही शिक्षा हो, जिसका नाम स्वयं भारत हो, भ धन र धन त, संसार को दूर दूर तक ज्ञान का प्रकाश देने वाले लोग। और भारत का एक और मतलब होता है भ धन रत, अर्थात रत यानी लगे रहना, भ मतलब शिक्षा, कि वह क्षेत्र जहां के लोग शिक्षा में लगे रहते हैं वह भारत है। जहां के लोग शिक्षा के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं वह क्षेत्र जो ज्ञान के लिए है वह क्षेत्र भारत है। इसीलिए हम विश्व गुरु कहे गए। तो भारत के सामने जब ये लहरें आईं तो भारत का लंगर उसके इतिहास में गहरा था, हमारी चेतना में था। भले चाहे ग्लोबलाइजेशन 1991 के बाद ये जो एंग्लो सेगमेंट, ये वेस्टर्न सेगमेंट कि one who is western that is modern, या हमारे प्रथम प्रधानमंत्री की वो जो कहानी थी कि मैं भारत को पश्चिम के चश्मे से देखना पसंद करता हूं, धीरे धीरे वो धूमिल होने लगा। तो हमारे चेतना में वो था, और हमारा इतिहास कोई 100-200 साल का इतिहास नहीं है, हजारों सालों का एक, जिसे कहते हैं ना, अनवरत इतिहास है। तो हमारी 500 साल पुरानी चेतना भी वहां है। तो चेतना जो होती है, वो जो याददाश्त होता है, जो जीन टू जीन, पीढ़ी टू पीढ़ी आगे चलता है, वो हमारे पास रहा। तो जब हम किसी भी रूप में आते हैं, जब हम देखते हैं कि भारत वो भूमि रही है जहां पर पारसी भी आए, जहां पर इस्लाम को मानने वाले भी आए, जहां पर अलग धर्मों के लोग, रोमन भी आए, और हमने सबको स्वीकार किया। तो हमारा किसी से विरोध नहीं है, हमने सबको स्वीकार किया। तो जब हम अपने इतिहास की तरफ झांकते हैं तो हमें हमारा आधार मिल जाता है। जब पाकिस्तान अपने आधार की तरफ झांकता है, ऐसा नहीं कि वहां पे सारे लोग बुरे हैं, लेकिन वो देखें क्या, वो ढूंढे किसको, वो कह नहीं सकते कि हमारा और भारत का इतिहास साझा है। तो वो मजबूर होकर उनके जो उलेमा है, उनके जो तमाम मौलवी हैं, वो उम्मा की तरफ जा रहे हैं। उनके पास दो ही विकल्प हैं। समझे तुम उसकी प्रॉब्लम, पाकिस्तान की प्रॉब्लम क्या है कि हम अरबी संस्कृति को साझा करते हैं और अरब वाले इनको दोयम दर्जे का कन्वर्टेड मुसलमान कहते हैं। आप कभी ट्वीट्स पढ़ो, अब वहां भी वो क्या है, उनको हैरेसमेंट फील हो रही है कि हम हैं कहां के, भारत को स्वीकार नहीं कर सकते। जो जो पाकिस्तानी कहता है कि भारत एक साझा संस्कृति है, हमारा बेस वही है, उसको उस देश में उसकी ऐसी तैसी कर दे रहे हैं। अब एक देश, वो पाकिस्तान एक ऐसे पतवार की तरह, एक ऐसे नाव की तरह जो अपने तट से टूट चुकी है जिसकी डोर, अब वो हिलौरों के साथ कहीं भी जा रहा है।
यही कारण है कि वो देश जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत के साथ साझा संस्कृति, लाहौर जो उस समय इतनी प्रगतिशील जगह हुआ करती थी, कराची पोर्ट जो इतना बड़ा इकोनॉमिक हब हुआ करता था, आज उसके यहाँ आटा के लिए मार होती है, आज उसके यहाँ तमाम तरह की तकलीफें हैं। अब आपको समझ में आया कि उस देश की समस्या क्या है? और ऐसे किसी भी देश की समस्या हो सकती है जो अपना इतिहास विस्मृत कर देता है, जो अपना इतिहास गौरव के साथ याद नहीं करता है। यही कारण है कि पिछले नौ सालों में वर्ल्ड बैंक के आंकड़े की बात कर रहा हूँ, नीति आयोग के आंकड़े की बात कर रहा हूँ, कैसे 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर आ गए और उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2014 तक नहीं आए। क्यों? क्योंकि यही वो दौर था जहाँ भारतीयों को भारतीय इतिहास से काट दिया गया था। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद नहीं हुआ था, फिर कह रहा हूँ, सिर्फ सत्ता हस्तांतरण हुआ था वो एक तरह का, क्योंकि आपकी, आपका इतिहास अंग्रेजों ने लिखा। आपको शर्म आती थी यार अपने इतिहास के बारे में बात करने की। पूरे समय आपको दकियानूसी, सपेरों का देश, बीन बजाने वालों का देश, झाड़ फूंक करने वालों का देश, और हम इसी अपराध बोध से दबे हुए थे। यही कारण है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो हमें आर्थिक प्रगति करनी चाहिए थी हम नहीं कर पाए। नाइनटीन सिक्सटी तक आते आते हम एक इकोनॉमिक ट्रैप पर आ चुके होते, अगर सिर्फ हम अपने आप को ही जान जाते कि हम कौन हैं। आपको पता है जो ये गरीबी से बाहर निकलने के आंकड़े आए हैं, तुम्हें पता है कि उसमें सबसे ज्यादा गरीबी कितने, किस राज्य ने निकाला? यूपी, उत्तर प्रदेश। और मात्र दो हज़ार तेरह से पहले का आंकड़ा आप चेक कर लीजिए, उत्तर प्रदेश बीमारू राज्यों में से एक था, एक ऐसा राज्य जो सबसे ज्यादा केंद्र के टैक्सेस पे डिपेंडेंट था। आज वो टोटल जीडीपी में सेकंड नंबर पर आ चुका है और उसका सबसे बड़ा कोर, दो सबसे बड़ा कोर है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। कुछ नया नहीं था, ये कालीन भदोही में पता नहीं कितने सालों से बनती चली आ रही थी। मुरादाबाद में पीतल का काम हो रहा था, दक्षिणी उत्तर प्रदेश में चूने से और सीमेंट से संबंधित काम हो रहे थे, आज से नहीं पीढ़ियों से हो रहे थे। बनारस की साड़ी बन रही थी, चंदेरी सिल्क पे काम हो रहा था, है? ठीक है, ये गन्ने के जो है गुण राब बहुत पहले से था, एथेनॉल अब बनना शुरू हो गया। ये सब घर घर में था मेरे भाई। बस एक व्यक्ति आता है, पहले सुरक्षा स्थापित करता है। दूसरा, हमारे यहाँ मंदिर, जो लोग कहते हैं ना, हमारे यहाँ मंदिर कभी भी केवल धर्म की वस्तु थी नहीं। मंदिर हमारे यहाँ टाउनशिप का हिस्सा था, इकोनॉमी का हिस्सा था।
Temple was a part of economy. Kashi Vishwanath corridor की इकोनॉमी पड़ी है अब, सिर्फ चौड़ा कर दिया, साफ सफाई कर दी, लोगों के आने जाने के लिए सुविधा कर दी, बिजली कर दी, सड़क से जोड़ दिया। जाके देखिए बनारस के लोगों की जीडीपी कितनी बढ़ गई। तो गरीबी से निकलने के लिए मुझे गरीबी हटाओ योजना थोड़ी चाहिए। 1971 में दिया था, देश और गरीब हो गया उस चक्कर में, आपने सब कुछ उत्पादन करना बंद कर दिया। तो सवाल वही है कि जब हम स्वयं को पहचानेंगे, अपनी चीजों पे गर्व करना शुरू करेंगे, तो ऑटोमेटिकली हमारा जो है उत्थान होगा। आपको पता है ये मंदिर प्रभु श्री राम का बनाया 85,000 करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्फ्यूज किए गए, 85,000 करोड़। जनाब आजादी के आज तक कोई अयोध्या गया नहीं हमारा कोई प्रधानमंत्री। आप कभी, मैं उस क्षेत्र सामने से बस निकलती, सामने से जो है गाड़ी जाती थी हमारी, अयोध्या आके निकल गई, पता भी नहीं चलता था, कुछ खंडानुमा, कुछ पुराना पुराना सा दिखता था, एक कस्बे धूल उड़ रही है, गंदगी है, सड़क किनारे टूटा हुआ है। 85,000 करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर में जो है इन्फ्यूज हुए। आपको पता चल रहा है पिछले डेढ़ हफ्ते में क्या हो गया 22 तारीख से अब तक? आज ये बात है कि 85,000 करोड़ रुपए मात्र 3 साल के अंदर रिटर्न आ जाएँगे, मात्र 3 साल के अंदर। 4 करोड़ रुपए से तो ऊपर का दान आ चुका है सिर्फ 3 दिन के अंदर। और सबसे बड़ा बात, रिवर्स माइग्रेशन शुरू हो गया। जो उन जगहों के यूथ जो मुंबई में, दिल्ली में फुटपाथ के किनारे रहने के लिए, खोली और ये सब में चाल में रहने के लिए मजबूर थे, वहाँ पे गवर्नमेंट ने होम स्टे का, वहाँ पे होटल्स ही नहीं है अब इतने लोग आए पड़े, भीड़ एकदम उमाड़, एकदम एकदम लहर दौड़ रही है। मेरे पिताजी कल मुझसे बोल रहे थे, यार मैं सोच रहा हूँ अप्रैल में जा पाऊँगा, हिम्मत नहीं पड़ी, बगल में हम लोग रहते हैं। बोले हिम्मत नहीं पड़ रही, इतनी भीड़ है, मैं अप्रैल में मेरा नंबर आएगा, बोले मैं अप्रैल में जाऊँगा, ये मुझसे वो कह रहे हैं फोन पे। तो लोगों ने होम स्टे शुरू कर दिए हैं। अब भैया मेरा घर था, कुछ नहीं था, लोग दिल्ली मुंबई छोड़ छोड़ कर वापस अयोध्या आ रहे हैं कि भाई वहाँ सड़क किनारे धक्के खा रहा हूँ, लिविंग स्टैंडर्ड इतना खराब है, तत्काल पहुंचो। और अपने घरों में लोग रख रहे हैं, खाना खिला रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं। अरे यही तो वाणिज्यवाद है, और है क्या? कोई होटल नहीं, कोई ताज ग्रुप नहीं, कोई जो है मैरियट नहीं, कुछ नहीं। हर आदमी और अतिथि देवो भव, ये इस देश का सिद्धांत है मेरे भाई। ये कोई वेस्टर्न थोड़े देके गया, ना मैकाले देकर गया, ना मैक्स मुलर देकर गया। अतिथि देवो भव हमारा प्राचीन समय से जो है सिद्धांत रहा, यानी हमारा जो अतिथि है, गेस्ट है, वो हमारे लिए देवता तुल्य है। तो देवता की पूजा आराधना की जाती है ना, तो हम प्राचीन समय में हमारे नियम था कि हमारे घर में खाने को ना हो, लेकिन अगर हमारे अतिथि कोई आ गया तो हम पहले उसका पेट भरेंगे। बस वही सिद्धांत तो जिंदा करना और करना क्या है। साफ सफाई होने लगी, लोगों को पैसा मिल रहा है। कहां किसी ने कहा कि मुझे तुम होटल दो? सरकार से बोला ना बस खाली लाइसेंस चाहिए, जल्दी दे दो मेरे को। तीर्थयात्री जी भरे पड़े हैं, दुनिया भर के होटल कंपनी कह रही भाई साहब हम आज भी रात दिन भी काम करेंगे तो दो साल बाद बना पाएंगे। मैं आंकड़े पढ़ रहा था कि आज से पांच साल पहले वहां कोई खोजो होटल तो एक भी होटल नहीं था। आज ये हालत हो गई है, खुद जो है ओयो के मालिक ने कहा कि सैंतालीस परसेंट से ऊपर की जंप है खाली डिमांड में अयोध्या में, हमें मुंह मांगे दाम पे होटल चाहिए, मुंह मांगे दाम पर चाहिए। लोग पैसा नहीं पूछ रहे, बोले हमें खाली रूम दे दीजिए, नहीं है। और तीर्थयात्री ऐसे है कि इस ठंड में बाहर सड़क पर दर्शन करने, ये आस्था का उमाड़ है। गलत सही की बात नहीं है, बात है कि ये इकॉनमी जाएगी किसके पास। तुम भले चाहे कितने बड़े लोगों के हितैषी हो, कुछ लोग, कुछ सरकारी बाबू, कुछ राजनेता ये पैसा रखने के अधिकारी हैं। भाई मेरा घर है, मैंने आज आपको सोने की जगह दे दी, दो वक्त का साफ शुद्ध खाना दे दिया आपके सामने बनाकर, आपने उसके बदले मुझे हजार पांच सौ रुपए दे दिए, हो गया मेरी इकोनॉमी यार। एक चारपाई आपको दे दी, एक रजाई दे दी साफ सुथरी, थोड़ा सा मैं भी लोगों से मिला। सबसे बड़ी बात क्या हुई कि भाई मान लो बंगाल का आदमी आया, अयोध्या वालों के साथ जय श्री राम जय श्री राम बातचीत हुई, हमें बंगाली कल्चर के बारे में पता चला, बंगाली को जो है वो अयोध्या के कल्चर के बारे में पता चला, गुजराती को पता चला, मित्रता हुई, रहने की जगह नहीं है, एक चारपाई दे दी, बढ़िया साफ सेवा कर दी, मित्रता भी आपस में बढ़ी, प्रेम भी आपस में बढ़ा, दो वक्त का खाना खिला दिया, बता दिया कि देखो अयोध्या का ये साग खाइए बहुत अच्छा है, ठीक है, सरयू माई के किनारे का है, अरे भैया प्रसाद समझ के आदमी खाता है। और जाते जाते हजार रुपया देकर गया, हजार रुपया तुम समझ लो तीस हजार रुपया महीना हो गया। यहाँ बीटेक किया हुआ आदमी तो दस हजार रुपया पा नहीं रहा नौकरी। गलत नहीं कह रहे हैं, पूरे दिन भर यस सर नो सर करता रहता है, तब तो उसकी सैलरी काट पीट के दस पंद्रह हजार रुपए आ रही है। तीस हजार रुपए उसी खाली चारपाई का और खाने का दे रहे हैं आप। मिनिमम बात कर रहा हूं। दो कोठरियां थी कब से खाली पड़ी हुई थी, लोगों ने अरे सामान वामान निकाल के फेंक वेंक के चूना उना पोत के एकदम मस्त कर रखा है। अयोध्या की हालत ऐसी है अभी। और लोग होम स्टे कर रहे हैं, home stay is now culture, बढ़िया शुद्ध घर में, हाँ, और वो लोग आके एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा माता जी चूल्हे पे खाना कैसे बनता है, लोग इसके लिए मुंह मांगा पैसा दे रहे हैं, देसी खाने के नाम पे, चूल्हे पे, ऑर्गेनिक फूड के नाम पे। क्या आपको क्या लग रहा है क्या नहीं वहां हो सकता है? सरयू की बालू है, आप कितनी ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हैं वहां पे?
उन लोगों को नई नई चीजें सिखा सकते हैं। और लोग होम स्टे के नाम पे देते हैं पैसा कि भाई होटल का वो मसालेदार खाने से अच्छा हमारे सामने खाना बन जाए, चूल्हे का खाना, ठीक है, चार उसी में आलू बुनवा रहे हैं। अरे हमारे जैसा आदमी जो आलू के लिए इतना परेशान रहता है कि भुना हुआ आलू मिल जाए, शकरकंदी मिल जाए, क्या दिक्कत है पैसा देने में? और लोग दे रहे हैं। और जा किसके रहा पैसा? किसी सरकार के पास जा रहा है, किसी पूंजीवादी के पास जा रहा है। यही तो वाणिज्यवाद है। वो जा रहा है लोगों के पास, सीधे उनकी जेब में जा रहा है। और कोई रिसोर्स आपने क्रिएट नहीं किया, आपने लोगों को प्रेरित किया वहाँ चले जाएँ, कारण दिया वहाँ जाने का। लोग बढ़िया अपना गद्दा वद्दा साफ किए हुए, एक अच्छी साफ सुथरी रजाई निकाल रहे हैं, हाइजीन भी सीख रहे हैं इसी बहाने, कैसे अतिथि दे, जो देवो भव का कॉन्सेप्ट है। और ये जो हमारा विभाजन है वो खत्म हो रहा है, हम एक दूसरे को समझ रहे हैं, भाषाई चीजों उसमें दो चार नए शब्द सीख जाते हैं, कुछ मराठी का भी दो चार सीख जाते हैं, दो चार हम बंगाली सीख जाते हैं, तमिलनाडु के लोग आ रहे हैं तो उनको समझ में आ रहा है कि ये द्रविडियन और आर्यन कल्चर कुछ नहीं है। जब एक दूसरे से मिलते हैं, पीपल टू पीपल कांटेक्ट होता है, तो राष्ट्रवाद की धारणा मजबूत होती है। जो मैंने यहाँ पर अगला मेरा टॉपिक है, डाइवर्सिटी इन इंडिया।
अगर आप भी चाहते हैं हम ias और पीसीएस बने और अपनी जिंदगी के सारे सपने पूरे करें, तो अभी ज्वाइन करें Ojaank Gurukul campus. Because when we support the word selfless, the whole universe will support you endlessly.